मोटा काजल और आई-लाइनर लगाने का एक सही तरीका क्या है तो चलिए फ्रेंड्स आज मैं आपको यह बताने जा रही हूं हेलो फ्रेंड्स कैसे आप सब लोग हेलो फ्रेंड्स मेरा नम अनुगमा चौधरी है रॉयस चाहिमें आपका स्वागत है तो चलिए फ्रेंड्स साथ आपको बहुत ही इजी तरीका बताने जा रही हूं कि अभी में लाइव आई थी तो आपने बोला था ना कि मैं मोटा काजल भी आपको लगाना बताओं तो किस तरीके से मोटा काजल को हम लगाएंगे उसके बाद आई लाइनर को उसके पर सेट करेंगे और साथ साथी मसकारे से हम अपने आई मेकप के लुक को फिनिश करेंगे तो वो साथ बसन में आपको बताने जादी है तो चलिए फटा-फट स्पार्ट करते फटा-पर ऍस्टर्ट है ने से पर ए वीडियो को लाइक चैनल को सबस्क्राइब और वीडियो को शेयर जरुर करिए लिए तो चली फ्रेंट स्टार्ट करते हैं सबसे पहले हम compact लेंगे कोई भी अपना हम favorite compact ले सकते हैं और उसको हलका सा eyes के नीचे प्रेस कर लेंगे ताकि अगर extra oil हमारी eyes के नीचे आता है तो वो ठीक हो जाए उसके बाद में उसके बाद हम एक earbird लेंगे और हलका सा compact में इस तरीके से उसको घुमाएंगे और फिर अपनी eyes के यहाँ पर हम हलका सा इसको move करेंगे अगर हमारी यहाँ पर ज़्यादा oil secret होता है या हमारा काजल फैलता है तो इससे हमारा काजल फैलेगा नी और water line में जितना भी हमारा इस तरीके से water line पर हम अपने earbird को फैलाएंगे और इस तरह से फिर compact लेंगे और eyes के नीचे अच्छी तरीके से लगा लेंगे यहाँ पर हमारे अक्सर काजल फैलता है इस तरीके से earbird से इसको set कर लेंगे उसके बाद हम काजल लगाना एपलाई करेंगे हम अपना कोई भी फैवरेट काजल ले सकते हैं मैं आज फैसिस कंपनी का काजल यूज कर रही हूँ तो फ्रेंट्स इस तरीके से हम अपने water line पर पहले काजल लगा लेंगे इसके पाद से मों पर भी लगाएंगे अलका सा स्टेच कर लेंगे यांसे और फिरम लगाएंगे इस तरीके से काजल लगाने के बाद मैं फिरम आई-लाइनर लगाएंगे ये पैने शुगर कंपिनी का आई-लाइनर लिया है इसको प्रिपलम वाटर लाइन के नीटे लगाएंगे आई-लेंडर ले हम के सबस्टेच करेंगे, ये नीचे बर की लगाएंगे के लगाएंगे फिरम आई-लाइड को आपएंगे पर आई-लाइनर लगाएंगे उसके लिए हम अपनी इसको ना किसी टेबल पर टिका लेंगे अपनी को ताकि हमारे हाथ की मुवमेंट जागाना हो और यहां से हम अपनी गालों पर टिका के शेच करके फिर आई-लाइनर लगाएंगे इस तरीके से मिलादेंगे सेम या सेम पीछे से मिलादेंगे सेम इसी तरीके सेम इधर भी आई-लाइनर लगाएंगे को इस तरीके सेम में दोनों आई-लाइनर और काजर मोटा काजर दोनों लगा विया अपर जब हमारा आई लाइनर सुख जाएगा तो फिर हम मस्कारा लगा के अपने आई लूप को कम्प्रीट करेंगे यह मैं कलर साथ का मस्कारा ही यूज़ कर रही है आई-ब्र साथ है थो फ्रेंस इस तरही ह से अपने इस त्रिके से बहुत ही इसलिड आप आपने काजल वी खर औप दिया जाएगा है चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को शेर जरूर कर यह अर बाइग